अलेकुम माई डियर स्टुडेंट्स वेलकम टू माई चैनल हम स्टार्ट किया हुआ है क्वेरी इंपोर्टेंट चेप्टर है अब हम एक्सराइज 9.2 के लॉंग करने जा रहे हैं 45678 यह वेरी इंपोर्टेंट लॉंग क्वेस्टेंज है इसमें से एक पार्ट लास्पी प् अक्सवाइजाजैं फूमतिक संग्रal चैप्टर्ट है你ए वैरी इंपोर्टेंट हैं किछमेज्ट मेन्व और अजिसमेंicing अपने क्या करना है find the values of the remaining trigonometric functions and देखें हम आपके पास sin theta दिया गया है है आपके पास 12 over 13 sin theta given है 12 over 13 and terminal arms of angle in quadrant first अब जो वो लाए करेंगे वो इस quadrant में लाए करेंगे first quadrant में अब हम यहाँ पर पहली values बता देते हैं कि sin theta हमारे पास क्या होता है sin theta हम चोटी क्लासिस से पढ़ते आ रहे हैं कि यह हमारे पास perpendicular over hypotenuse होता है अब perpendicular हमारे पास होता है यह y है और यह हमारे पास क्या होता है यह r है y over r की equal मतलब हमारे पास जो given value है 12 over 13 वो 12 y है y is equal to मारे पास क्या है y equal to 12 है वो जो r है r आपके पास कितना है 13 r अग 13 दिया गया है हमने क्या find करना है r हम क्या use करेंगे by pathagoras हम pathagoras को use करते हुए यहां पे find कर लेंगे r तो यह जो हमारे पास होता है x square plus y square is equal to r square अब यहां से हमने x square जो है वो हमने find करना है x square यहीं पे रहेगा और जबके जो r square इसमें से यह इदर ले जाएं तो यह हमारे पास हो जाएगा y square अब r square की value r हमारे पास क्या है r जो है वो हमारे पास है 13 r है 13 का square और जो y है वो हमारे पास किसका square है 12 का square 13 का square हमारे पास 169 12 का square है 144 अब 169 में से 144 44 माइनस कर लें तो आपके पास क्या आजाएगा 25 आजाएगा 25 जो है X-Caire अब हम क्या करेंगे दोनों साइट पर स्केर रूट ले लेते हैं जो X-Caire से कर जाएगा तो आपके पास जो X की वैली क्या जाएगी X is equal to 5 हमने यहाँ पर बाइपर्थागोरस theorem को यूज करते हुए X-C value फाइंड कर ली है जो कि मारे पास है 5 अब हमें questions में क्या कह रहे हैं कि जो हमारे पास जो angle है वो लाए करेगा किस quadrant में first quadrant में तो हम पहले है quadrant draw कर लेते हैं अब first quadrant है तो हम यहाँ पे पहले quadrant को draw कर ले अब आपने जब भी quadrant के अंदर triangles को draw करना है जो इसका center है वो हमेशा क्या होगा R होगा तो R हमारे पास क्या है R is 13 R यह है और यहाँ पर हम करें तो यह हमारे पास क्या होता है perpendicular जो के Y है Y आपके पास था 12 और जो हमने अभी find किया है वो हमारे पास क्या है X X is equals to 5 और यह हमारे पास किस में लाइक किया है first quadrant में लाइक किया है sin theta हमारे पास आ गया है जो given value थी हमारे पास क्या थी sin theta is equals to 12 over 13 अब हम sin का inverse करें तो sin का inverse क्या होता है cosecant theta जो हमारे पास इसका उल्ट कर लें 13 over 12 जो हम remaining angles find करेंगे इसके पास हमारे पास क्या है cos theta आ जाएगा अब जो cos theta होगा वो हमारे पास क्या होगा cos theta is equals to base over hypotenuse यह base है और यह hypotenuse है तो base आपके पास क्या है 5 5 over 13 और आप cos का ultimate success coming wszyscy हमारे पास क्या होगा है second theta जो हमारे पास हाएगा 13 over 5 के अब इसका नवुपास है 10 theta जो time theta है वो क्या होता है वो हमारे पास perpendicular over perpendicular over base जो हमारे पास हाईगा perpendicular over base अब परपास 12 है बेस और पास 9 तो यहां पर यह क्वा ओब एक्स आएगा 12 over 5 अगर हम इसका उल्ट कर दें तो वह हमारे पास क्या एगा कॉट, कॉट थीटा इस इक्वस्टो हो जाएगा 5 ओवर 12 तो यह हमारे पास हो गया 6 trigonometric functions हमने find कर लिये हैं जो के लाइक कर रहे हैं किसमें 1st quadrant में अगर आपको इस question में कुछ समझ नहीं आएगा तो आप मुझे comment box में पोच सकते हैं और यह important long questions हैं इससे करना कोई मुश्किल बात नहीं है दस हम यहाँ पे हमें कोई 1 sign के साथ values दी होती हैं और बाकी जो हम होती हैं वाइप ऐसा और सीरूम को यूज करते हैं फाइंड कर लेते हैं ओके जी आला हाफिस